ओके तो ये है नॉर्मल ज़िंदगी और ये है मेंटोस ज़िंदगी। सो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे जो है आपके किसी भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो में आपका जो फ़ोन की स्क्रीन होती है उसे कैसे ला सकते हैं। सो गाइस इसके लिए आपको जो है सबसे पहले तो एक ऐप को डाउनलोड कर देना है, जिसका नाम है काइन मास्टर। आप जैसे इसे डाउनलोड करोगे, आपको इस प्लस वाले ऑप्शन पर टैप करके आपको जो भी रेशियो वीडियो का सिलेक्ट करना होगा, उसे सिलेक्ट कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको एक लिंक दे रखी है, वहाँ से आपको एक फ़ोटो डाउनलोड कर देना है, जो कि मैंने आपके लिए बहुत ही ढूंढ के लेकर आ चुका हूँ। एंड गाइस वो जो है एकदम रियलिस्टिक बैकग्राउंड आपका दिखाई देगा। तो आपको उस बैकग्राउंड को ओपन कर देना है कुछ इस तरीके से। अब दोस्तों आपको क्या करना है, उसका जो ड्यूरेशन होता है उसे एकदम से बढ़ा लेना है। अब दोस्तों आपको उसका ड्यूरेशन बढ़ा के सिंपली चले जाना होगा अपने लेयर्स वाले ऑप्शन पे और यहाँ से आपको जो है सिंपली मीडिया में चले जाना है। अब दोस्तों जैसे आप चल जाओगे मीडिया में तो यहाँ पर आपको जो है आपका जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो होगा जिसमें कि आपको मोबाइल फ्रेम लगाना होगा उसे सिलेक्ट कर देना है। तो अब हम फटाफट से अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो को ओपन कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं जो है अपने इस वाले स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो को ले लेता हूँ। तो इस पर हम हमें सिंपली टैप कर देना है तो ये ऑटोमेटिकली जो है ये ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों इसकी जो है हमें इसे इसकी साइज़ को बढ़ा लेना है। तो पहले तो हम इसकी साइज़ को बढ़ा लेंगे कुछ इतना, और अब आपको क्या करना है, इसका जो ड्यूरेशन है उसे भी बढ़ा लेना है। सो गाइस यहाँ पे हमारा इसका ड्यूरेशन ज़्यादा है और हमारा बैकग्राउंड का ड्यूरेशन कम है, तो हमें बैकग्राउंड का ड्यूरेशन जो है उसे बढ़ा लेना होगा जितना कि हमारा स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो होगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें क्या करना है, फिर से चले जाना होगा लेयर्स वाले ऑप्शन पे और यहाँ पे आपको जो है मीडिया मीडिया वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है और यहाँ पे आपको जो है आपके मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखी है, वहाँ से आपको जो है एक मस्त जो फ़ोन की पीएनजी होती है वो आपको मिल जाएगी, जो कि मैंने आपको ढूंढ के दे रखी है। तो इस, इसी बात पे आपको जो है इस वीडियो को फटाफट से लाइक कर देना है अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो। तो यहाँ से हम जो है अपनी उसी पीएनजी को कर देंगे ओपन। अब दोस्तों हमने इस पीएनजी को तो ओपन कर दिया है। अब हमें यहाँ से जो है अपने फ़ोटो पीएनजी की जो साइज़ है उसे भी बढ़ा लेना है। तो अब यहाँ पे मैं अपने पीएनजी की साइज़ फटाफट से बढ़ा लेता हूँ। जितना हमारा जो बैकग्राउंड होगा यानी कि हमारा जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो होगा उतना ही हमारा पीएनजी की साइज़ होनी चाहिए। तब हमारी पीएनजी की साइज़ एकदम बढ़िया हो चुकी है। इसका भी ड्यूरेशन हमें जितना हमारा स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो होगा उतना तब तक हमें इसका ड्यूरेशन बढ़ाते जाना है। तो यहाँ पे हमें जो है तीनों का ड्यूरेशन जो है सेम कर देना है। तो अब अब यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि हमारे स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो में जो ब्लैक कलर की लाइंस दिखाई दे रही है वो बहुत ही बेकार है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो को सिलेक्ट कर देना है और सिलेक्ट करने के बाद आपको जो है सिंपली उसको एडिट कर देना है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको क्रॉपिंग वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है और यहाँ से आपको इस बैकग्राउंड को जो है क्रॉप कर लेना है, जो कि ये ब्लैक वाला है उतना।
सो गाइस आप जैसे ही इस बैक वाले बैकग्राउंड को क्रॉप करोगे तो आपका जो फ़ोन का फ्रेम है वो बिल्कुल रियलिस्टिक लगने लगेगा। और फिर भी आपका रियलिस्टिक ना लगे तो आपको क्या करना है, फिर एक बार आपको चले जाना है अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो को सिलेक्ट कर देना है। फिर आपको क्रॉप कर लेना है, जो कि अब आपको जो है इस बार आपको ऊपर से और नीचे से हल्का सा क्रॉप कर देना होगा। तो अब हमारा स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो जो है वो बिल्कुल रियलिस्टिक लग रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली इस जो लास्ट वाला जहाँ पे हमारी एंडिंग हो रही है वहाँ पे आपको आ जाना है। अब यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि हमारे जो तीनों की साइज़ है, तीनों का जो ड्यूरेशन है वो सेम नहीं है। तो आपको तीनों का ड्यूरेशन सेम करने के लिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो को सिलेक्ट कर देना है। फिर आपको जो मोबाइल की फ्रेम वाला था उसे सिलेक्ट करना है, ट्रिम पे चले जाना है और उसे ट्रिम कर देना है राइट साइड में। तो अब आपको दिखाई दे रहा होगा कि दोनों की साइज़ जो है वो सेम हो चुकी है। और अब मैं आपको बताता हूँ कि अब जो है लैंडस्केप मोड पे कैसे आपके फ़ोन को कर सकते हैं। तो अब इसके लिए हमें लैंड लैंडस्केप मोड का जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो होगा उसे ऐड कर लेना है लेयर्स में जा कर के। अब फिर से आपको चले जाना होगा लेयर्स में और इस बार हम जो है अपने फ़ोन की पीएनजी लेयर्स में से लेके आ जाएंगे। तो यहाँ पे हम चले जाएंगे फिर से लेयर्स में और फिर से मीडिया पे टैप कर देंगे। यहाँ से हमें चले जाना है अपने फ़ोन की पीएनजी को सिलेक्ट कर देना है। अब हम इसे रोटेट कर देंगे जैसा कि हमारा स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो होगा उसी तरीके से। और अब मैंने इसको परफेक्टली लगा दिया है। अब आपको जो है सिंपली बैकग्राउंड को इरेज कर देना होगा। फिर से वैसे ही मैंने आपको जैसा बताया था, आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो को सिलेक्ट कर देना है। पहले तो हम इसका ड्यूरेशन बढ़ा लेंगे जितना कि हमारा स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो होगा। तो अब यहाँ पे मैंने फुल ड्यूरेशन नहीं बढ़ाया, आपको फुल ड्यूरेशन बढ़ा देना है। और यहाँ पे आपको जो है सिंपली क्रॉपिंग पे जा कर के बैकग्राउंड को क्रॉप कर देना है। एंड गाइस लास्ट में आपको जो है जब भी आपका जो पूरी एडिटिंग हो जाए उसके बाद आपको इनकी साइज़ देख लेनी है कि आपको जो है और ड्यूरेशन जो है सभी का सेम है या फिर नहीं, और ना हो तो आपको सेम कर देना है। अब हमारा वीडियो जो है थोड़ा सा इस साइड आ चुका है तो हमें इसे राइट साइड में ले लेना है। तो अब यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि हमारा जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो है वो बहुत बढ़िया से दिखाई दे रहा है। और अब हम प्ले करके भी देख सकते हैं, तो यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आ रही। एंड गाइज आपकी जो है सभी एडिटिंग हो जाने के बाद आपको जो है इस एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है और यहाँ से आपका जो वीडियो होगा वो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको जो है रेजोल्यूशन को सिलेक्ट कर देना है, फ्रेम रेट को सिलेक्ट कर देना है और यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है, जिससे कि आपका जो वीडियो होगा वो आपकी गैलरी में सेव हो चुका होगा। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना और सब्सक्राइब कर देना हमारी चैनल को। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.